हर प्यारे दर्शकान आई इस खास पेश्वक शोब हो बहुत-बहुत सवागत दोस्तों आम तो और तरह से देख दे हैं। बहुत शारे परबार जड़े हैं हूँ पंजाब दे लो कितना गेदे विदेशां पेच जान दी भौः सरह इच्छा रख दे और कई तरीक गेड्ड़े जान दे जान दे एक तरीक्का गेड़ा सब Australia इंपौर्टन। असी देख देखते हैं कि वह मेरेज देनाल लोग बिद इसनों लाकिसानों अपनानियां चाहिए दिया है सो एस विशिद होते हैं ऐसी गालबत करांगे और मेरे नाल बहुत ही खास लेके नहीं जा रहे हैं तो जो दुबारा नहीं आंदा तो लड़की दे कोड़ की आप्शन के स्थारा दे रेमडी जड़ी हैं बाच लिए अगर जे लड़का विदेश जरेंदा थे आके मेरिज करवा के चला गया तो बार नहीं आया दौरा ते वाइफ नू सब तो पहले की ओपना मेंटरेंस किलेंग कर सकदेंगे की फर मंथ मेंटरेंशate रेमेडीज रेमेडिज गेए चाहिक। 125 CRPC तले maintenance claim कर सक दिया है second or domestic violence तले भी जा सक दिया अगर उना domestic violence होई हो अधे बिच separate maintenance दा provision है इत तोलावा अगर दो साल दा सम्मा भी जन्द है दो साल दा सम्मा तक नहीं लड़का उनू लाएके जन्द आज़ा नहीं लड़के ना रही और को divorce दी ground बंजन दी है और divorce भी फाइल कर सक दी है अगर लड़के ने cheating करवा के marriage की ती है ते ओधे ते F.I.R. लोज भी करवा सक दी है सर आम तो अड़ते से देखते हैं कि हुंदा किया कि महीना इत्ते रह के चला गया और वो in between ओना दे physical relations भी बंदे है और के भी लड़की pregnant भी हो जांदी सो ओस सूरच अगर लड़का मुड़की उना ना राफता नहीं रख़दा जा communication नहीं करदा ता लड़की दे लई शायद दुश्वारियां थोड़ियां होड़ जादा बदन दे चांसे सुनदे किस तरीके दे एहतियात खास करके तुस्य सुजेस्ट कर दे हो के marriage खास करके NRA marriage नहीं करन वास दे पेरेंट्स नो लैंड दी लोड़ है तब सब तो पहले है कि अगर लड़के NRA और ना marriage करवानी है पेरेंट्स नो चाहिदा होदा पासपोर्ट अच्छी तरह जाचाया जाए उदी कोपी लही जाए और अगर अगर मैरीड नहीं है उदे बावजुद भी इंडियन अबेसी तो फोरण दा अड्रेस पता लागी जिन्दा है उदा स्टेटस पता लागी जीगा और दूसरी का लागी मैं पहले दास चुका कि जे लड़की अगर लड़का चला गया नहीं है और को जो जो इंडियन लोग देवेच हिंदू मैरीज एक्ट सले जिन्ने उदको प्रवीजन्स है और कोडिंग लड़की अपना फर्दर कोर्स अफेक्शन कर सकती है मैं पहले दास चुका डिवोर्स फाइल कर सकती है अगर नहीं और तो पहला मेंटरनस चार्ज क्लीम कर सकती है पता चाल दा कि लड़का जिड़ा उन्हें उते शायद कॉंट्रेक्ट मैरीज किती है जहां मैरीज पहले किती हुई है सो उस सूरज चे जदो लड़की वाले में यह उप्शन मिल दी है तब फिर उकेस तरीके दिना लगे फर्दर लीगल कोर्स ऑफ एक्शन की हो सकता है दो तरह के दे रेमेडी लड़की वाले कोल है गी है एक रेमेडी है अगर उन्हें अलड़ी मेरीड है और पहली मेरीड डिस्क्लोज किते बिना सेकेंड मेरीज कर लिया ते ओव फोर नाइंटी फोर आईपिसी थले एफ़ई रजिस्टर कर वा सकती है बाई एम्मी कहन दे कि लड़का विदेश चाओ उन्हें मुड़की कम्मिनिकेशन बांद कर देता है इनना संपर्क नहीं हो पा रहा है फिर उन्हों सम्मनिंग कीता कीती जाए मैं लोग क्यों कि जदो इते ऐसी केस फाइल कर देया तो नॉर्मली देख देया कि लड़का अड्रेस गलत निकल जहां उदा फोन उते बांद आना शुरू हो जन्दा तो उस सूरज चासी लड़के नूँ लुकेट करना उन्हों सम्मन करना पारत बुलाना किन्नाक मुश्किल प्रया काम जड़ा तो से जित्ताक सम्मनिंग दा सुवाल है अगर तैसी सिवल कोड चे केस फाइल कीता है ल पांज आ है उनना डील करता है जिदे विच उन्हों उन्हों उदे जिडा रिजिस्टेट पोस्टल एड्रेस होएगा उदे ते सम्मन जानगे थरू पोस्ट जानगे विए अगर अगर जे रेस्पोंडन थे वाटसेप थे भी ऐसी समण पेज दिये तो भी गुड सर्विस बनी जाएगी इस करके सर्विस वाली दिक्कत है मुन लगदा हुन खतम हो चुकी है इन ज़ादा दिक्कत नहीं है सेकिंड नमबर तो जे असी करिये क्रिमिनल के सिद विच अगर एफ़ आर जेस्टर होई है ते फिर वरंट ऑफ जोड़ी अरेस्ट जेड़े अगर ओव इशू होई है ओ एग्जिक्यूट होंगे ओ किस तरह एगजिक्यूट होंगे जड़ी वरंट ऑफ एड़ेस्ट जड़ जड़ी कंट्रीज हैं जिदी इंडियां गोवर्मननल ट्रीटीज है ओस स्टेट दी ऊसो थोटी दे थ्रू होदे जड़ी आरेस्ट वरंट एग्जिकूट करवाई जागे हैं जी सो कितने किते अगर सरकारां दापस बिच तालमेल है ता शायद कितने किते शायद असानी ह हो सकती हैं कि लड़का जड़ा है वोने इंडिया चेमेरिज कर ली और बिदेश चला गया है उत्या एक्सपाटी डइवोर्स भी लह सकता है जा किस तरिक्के दिना रिक्या का ऐभरी ऐ हो जब सभी सब्सक्राइब कि लड़की उत्हीं जाना जाओनों क्मिंटेशन बीनी ह हैं फिर तो से डाइवोर्स कार सकता है अगर उफसे नहीं है ओ nós ओनों सीटिजेन ओफ ओन ऊंट्रिया है और ढोमिविसाइल इंडिया या फिर ऊफे फोरन में तरिह डाइवोर्स लेगा ब के सह HTML एगए sound राउंड फ मेरीज डैवोर्स है ब्रेकडाउन मेरीज उसे विच उनने फोर्ण यूएस देविच डैवोर्स लाके इंडिया आगे इंडिया देविच केस से लिया थे उते विच है मैटर हैल्ड होया कि जेड़ा फॉर्ण कंट्री इच अगर जेड़े शिटीजन नहीं है न कि इस ग्राउंड ते विच जेड़ा हिंडो मेरी जेड़ा मैंट किता जाया है जो दो आफुच गूर्ण के चाल शीज चाल देशा था आम तो औरते आउसे देख नहीं कि जे मुंड़े देनाद इंडिया मेंच ज्या कोई फिक्स डिपाज़ट है जा कोई प्रापड दे अगे बिल्कुल हो सकती है अगर लड़की ने मेंटिननस केस फाइल कीता है और अनों मेंटिनस कोट वलो लग चुका है और उधी रिकवरी वास्ते अगर लड़के दना आते थे प्रॉप्टी है और दे एग्जेक्शन जाकि उस प्रॉप्टी नो टैच करवा सकती है उस प् मेंटनेंस जीड़े आलाउंस जीड़े जीड़े पेंडिंग और रिकवर करवा सकती है जी आम तो अरते से देख दें कई वरे आहो जिया मेरे जुदिया जेदे एक हिंदू और एक नौन हिंदू दोने अगर पार्टनर्स आगे है तो उस सूरद भी हो की खर्चा क्लेम कर सा मेंटनेंस वास से जा सकती है बिल्कुल अगर एक बड़ा च्छा गोश्चन है जी बड़े लोकन वरते डाउट आंदा है अगर एक पार्डनर हिंदू है और दूसरा नौन हिंदू है फिर इस ग्राउन देविच वी जड़ी लड़की है ओ मेंटनेंस क्लेम कर सकती है इस हिंदू है चाहे मुस्लीम है चाहे अधर लिजन देविच जान देविच अगर लड़की किसे नाल इलिसिट रिलेशन चे रह रह रही है उस ग्राउन देविच अपने हस्बंड को लोग खर्चा क्लेम नी कर सकती है दूसरी आगी है अगर विदाउट अनी रीजनेबल नाल इस हस्बंड है और विच खर्चंण sunshine दी एक तेसरी है अगर दोनों जने mutual consent देविच आल अलाग रह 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 रहे हैं जी उस condition यह खर्चा क्लेम नी कर सकती है सर्फ हुन आम तोड़ते से यह भी देख रहे हैं कि नमा चलन है कि जड़ा लिविन रिलेशन जहां लड़के ने इंडिया चे मैरिज किती हुई है और उससे बाद वह रिलिजन चेंज करके कि वह तुबारा मैरिज कर सकता है मालनों सुपोज हो हिंदू है तो मुस्लिम अग कि स्टेटस रहेगा सो किस त्रीके देना लेना अगर एक लड़का वह उन्हें रिलिजन चेंज करके सेकंड मैरिज कीती है यह कार सगदा बिल्कुल नहीं कार सगदा मैरिज ऐस पर हिंदू लोग अगर लड़के ने कीती है ओ वॉइड मैरिज मनी जाएगी वैलिड कि उसमेस मेर्य दी लड़का हिंदू सी और प्ह confrontation मैरिज कितना किते हैं वर यह रिदि आ है वैलिजन चेंज कीता है इस मेरिज उसमें इस वेलिज वैलिड ही निहाँ के स्वेली ही और आपय हैं I mry वर्दल वर्षिज नलिन लिली थोमस नाथ किया उधे बड़ा क्लिर लिया है डिफाइड किता गया है अगर कोई करने में में रिलिजन चेंज करवा के मैरीज करदा तो इसी मैरीज वैलेड नहीं मनी जाएगी तो बहुत इंपॉर्टन डेडा तुसे नुक्ता दसे है क्यों सब तो इंपॉर्टन में जानना जुरूरी है कि सर जड़े असी मैरीज जे जाना है सुपोज लड़का बार ला जा लड़की बार ली है तब पेरेंट्स नो की की एहतियात क्योंकि जदो एक पार्टनर बापस नहीं आंदा जा दूसरे दिनाल कम्निकेशन टोड़ी आंद दर लड़का एन रही है वर उन बेस्ट है उदा पास्पोर्ट जूर लिया जाये उन्नों चेक कीता जाये उनूँ वैरीफ़ें करवा लिता जाये योधे नमबर तो पासपर्ड अशोर्टी दो पता लागी जानाँ और इंडियन अमट्सी दो पता लगी जिए secondly marriage कर्वान तो वाद marriage registered जूर करवाई जाए क्योंकि रिजिस्टर कर्वान तो वाद एक पंजाब देविच compulsory marriage registration act भी पंजाब गूर्मन लागू कर देता है और रिजिस्टर कर्वान नल किया है कि पासपूर्ट ते status चेंज होजेगा और वाइफ ता status जरूर नाला जाएगा और अबसी देविच विया चीज अपडेट होजेगी और नल किया कि लड़के बाहर जाके दूसरी marriage नहीं करवा सकनगी और अड्रेस वेरिफाई होजेगा सो बहुत इंपॉर्टन्ट है कितने किते पेरेंट्स नों ज्यादा चुकरने रहन क्यों कि बच्चेयां दी जिन्दगी दा सवाल होंदा और जदों भी होजी marriage बेचे जांदे और लड़की जड़ी है कई बरी उस नों पूरा संताफ हंदा ना पेंदा परबार दे परबा कि अगर लड़की दी marriage दूसी करना चांदे हो किसे ना रही ना ओधी verification प्रोपर कर ली जाए उदे पेंड़ दे ड्रेस तो लाया के उदे फोरन दे ड्रेस तक तानों पूरी जान कर रही हो है और अजकल पासपोर्ट अगर साथ नों पासपोर्ट नंबर मिल जंदा है असी हम बैसी तो पूरा क्लियर पता कर सकते हैं और पक्का या नहीं पक्का और सारा क्लियर हो जंदा है सेकंड लास्टली मेरी रिजिस्टर करवा के फेर बार पे जो अधरवाइज ना करवा हो मसाई दर्शकान नों यह जान कर जो कि सर की जदों लड़का ड़ड़ा है अगर मेरीज करके चला गया है तो बापस नहीं आ रहा है कि उसा पासपोर्ड इंपाउंड किता जा सकता है लेकिन पासपोर्ड ना पुलिस कर सकती है इंपाउंड और ना ही कोड कर सकती है रीसेंटली जटि आंद्रा परतेष हाई कोरी ने जजब्श को कि अगर पासपोर्ड इंपाउंड करना किसे था अभी क्रिमिनल कैसी हो सकता अगर पासपोर्ड इंपाउंड को बूलिस ध्यास, पासपर्ड ी पासपर्ड इंपाउंड झा सब एक काम तोर्थी है हो जा भी देखते हैं कि लड़का विदेश वे अच्छा महरिज हो गई है लेकिन कम्मिनिकेशन नहीं हो पा रहा है यह दे बावजूद भी लड़की जड़ी है ओ लड़के देना ले रहना चांदी सो बसे में दे जड़े आम तौरते से केस देखते हैं सो उधे बारे पिसा जरहा रहा है चाहे लड़की रहा है लड़का 新डिया चे रहा है थामी ने बन दी लड़की इंडिया नहीं बन दी ओदेविच ना को साङव कुल स्रूक्शन नाइन हिंदू मेरी जक्ष षेले प्रवीज सिविल प्रसीजर कोड थले ओडर इकी रूल बत्ती और तेती है उद विच जा के सी उस डिकरी नो एक्जीकुट करवा सकते हैं उस सम्मंध विच लड़के दी अगर डिकरी विच लड़के को इंडिया दी प्रोपटी है गिया और प्रोपटीयट से अटैच करवा सकते हैं करवा किसी लड़के कर सकते हैं सिवल प्रेजेटंमेंट विच पई सहकती हैं लटके लड़के देखलाफ adult प्रोपटीयट ऑक्ता बिच सेल और लड़की सिवल प्रीजेटेटील पई से हैं सो बड़ी इंपॉर्टन जानकार जड़ी है कि मेरिज जड़ी है उसे बाद से सानु बहुत सारे डॉक्मेंट्स जड़ी है अजकल आसी बेरिफाई कर सादे पासपोर्ट जिसना सानने दर्सेया सोशल स्कूरिटी इंबर अगर उसे कोड है ता सानु उस्तों भी पता लाग स जीवन है उसनों बदिया तरीक के देना मेरिटल जीवन डिड़ा और बचा सकते हैं सारे ना गल्वत करने लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आस कर दें कि साड़ी दर्शक जड़े इस जानकार इदा पर पूर लाब उठानगे और मेरिज जड़ी है एनराई मेरिजी सा उसनों सब्सक्राइब के देना लेकर जानगे बहुत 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 शुक्रिया और आस देंकिए